वास्तुशास्त्र के अनुसार हर कार्य के लिए कुछ शुभ दिशा सूचकों के बारे में बताया गया है। कहा जाता है कि अगर कोई भी कार्य शुभ दिशा को ध्यान में रखकर किया जाए तो आपके जीवन की सभी परेशानियां दूर होती है और आपको शुभ फल और सुख समृद्धि की प्राप्ति होती है। वहीं अगर आप गलत दिशा में बैठकर खाना खाते हैं तो आपको जीवन में कई परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। वास्तु के अनुसार की गई चीजें व्यक्ति को सफलता दिलाती हैं। इससे आपका स्वास्थ्य बहुत अच्छा रहता है। यही नहीं, इससे आपकी जिंदगी में पैसों की कमी नहीं होती है। अगर आपके घर में वास्तु से संबंधित कई नई समस्याओं का सामना करना पड़ता है। वास्तु शास्त्रियों के अनुसार खाते वक्त दिशा का ध्यान अवश्य रखना होता है और अगर भूलकर आप ऐसे गलती करते हैं तो आपको काफी गंभीर बीमारी का सामना करना पड़ सकता हो। ऐसे में इन बातों का ध्यान नहीं रखा जाए तो आपको काफी गंभीर बीमारी का सामना करना पड़ सकता है। साथ ही व्यक्ति की आयु घटने लगती है। वास्तु के अनुसार खाना खाने के लिए सबसे अच्छी दिशा उत्तर और पूर्व दिशा को माना गया है। वास्तु में खाना खाने के लिए दक्षिण दिशा को सबसे अशुभ माना गया है। कहा जाता है कि ये दिशा यम की कही जाती है, इसलिए इस दिशा में खाने से व्यक्ति की उम्र घटती है। इससे व्यक्ति का दुर्भाग्य भी बढ़ता है। और यही नहीं, समस्याएं कभी आपका पीछा नहीं छोड़ती हैं। वास्तुशास्त्र अनुसार आप पश्चिम दिशा में बैठकर भूलकर भी खाना न खाएं, इससे आर्थिक समस्याएं बढ़ती है। इससे व्यक्ति के जीवन में कर्ज बढ़ता है। अगर आप इन बातों के ऊपर ध्यान नहीं देंगे, इससे व्यक्ति के जीवन में सिर से पैर तक कर्ज बढ़ जाता है और इससे जीवन में सभी समस्याएं खत्म होंगी।